खबर बल्या से हैं जहां दिवरिया हत्याकांड को लेकर बल्या की यूबाओं में भारी आक्रों से दिवरिया हत्याकांड को लेकर यूबाओं में इस घटना की कड़ी दिन्दा की है और आरोपियों के घर के उपर बुल्डोजर और माकान धोस्ती करण जैसे कारवाहे की मांग किये और मृतक सत्य प्रकास दुबे के परिवार से मिलने के लिए भारी संख्या में यूबा बनिया से देवधिया के लिए रवाना हुए यूबा ने पिरिद परिवार का हर तरह से मदद करने की बात कही है यूबा भानु दुबे ने बताया कि हम लोग दोनों परिवार से नहीं मिल पाए स्वर्गी सत्य प्रकास दुबे के परिवार से मिलने क्योंकि दूसरा पक्ष का हत्या किस ने किया है इसका पुष्टी अभी तक नहीं हो पाई लेकि सत्व प्रकास दुबे के साथ जो घटना हुआ है वह बहुत ही गलत हुआ है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस घटना में बच्चों का कोई दोस नहीं था और उन बच्चों का बेरहम हत्या कर देना यह काफी नहीं है अब कर दो कर दो करना चाहते हैं और यह जाती भी से इसका कोई वह नहीं है जो गलत चीज है उसके पक्ष में जो गलत चीज लोग किये हैं परिवार के साथ गलत हुआ उसके पक्ष में जाके अपनी सांद मुति देना साथ है किनके दुझाएंगे तो दोनों तरब से हुई है उधर से भी एक हत्या हुई है पुष्टी हुई नहीं है और यह साथ कुलता के साथ जो माली यह कि अगर बाप गलती भी किया है तो बेटा दो बेटियों का बच्चों का अब चौद्र साल के बच्चों का कोई दोस्तों है नहीं है तो इसी सब उप्लक्ष में हम लोग जा रहे हैं और पूलिस ने इसको निश्पक्ष करें आप वो तो उनका विसा है हमारा समाज की बात है और जो गलत है उसके लिए हम यहां सब ही अपने टीम के साथ हम लोगा जो पार्टी वाली और जाती वाली बात से अटागे जो गलत जो निंदनिय कार हुआ है जो बहुत ही गलत कार हुए कुलता पुर्वक जो हत्याय हुई है इसके उप्लक्ष में जा रहे हैं किसी के घर्म के साथ लोग पांच लोग पूरे परिवार उजड़ गया है इस उप्लक् जो चीज एक परिवार का पूरा परिवार खत्म हो गया 14 साल का बच्चा जो है अपने जीवन मिट्व से लड़ रहा है उस चीज के वज़े से हम लोग जा रहे हैं और राइनीद करने वाले राइनीद करे हम लोग को भाई जो समाग जा गलत हुआ है उसके वैसे हम लोग इस परिवार के शताम कर दिया जाए हम लोग जो चीज हमको गलत लगेगी जिस परिवार हे वे सक हुआ है उनकी अपनी करना है और उस में उनके परिवार के साथ हम लोग आज भी हैं, आज इवां रहने का काम करेंगे, और आज आर हम लोग सहयोग भी करेंगे, आगे भी जरूत पड़ेगी, तो हम लोग उनके लिए पूरे परिवार के लिए आज इवां खड़े रहेंगे, दोनों बच्चों के लिए.